मुझे न ये बुनी हुई चीज़े बड़ी पसंद आती हैं बच्पन में जब मैं छोटी थी तो अपनी दादी के साथ इस तरह की सिलाई बुनाई करने मैं भी बैठ जाती थी खैर मेरे लिए तो उस वक्त ये बस एक एंटरेटेंमेंट का जरिया था लेकिन यूपी की रहने वाली तारिशी ने अपने इस कला को बिजनेस में बदल डाला और इससे वे आज 2500 से जादा लोगों को रोजगार दे चुकी हैं साथ ही करोडों रुपे की कमाई भी कर रही हैं तारिशी ने अपनी पढ़ाई पूरीकर करीब 4 साल तक आर्टिटेक सेक्टर में काम किया इसी बीच उनकी शादी भी हो गई और साल 2015 में उन्होंने एक बेटी को जर्म दिया बच्ची के लिए तारिशी की सास ने खुद से बुनी हुई फ्रॉग तयार की फ्रॉग की फोटो तारिशी ने अपने दोस्तों और रिष्टेदारों को भीजी तो उन्होंने भी इसी तरह के फ्रॉग के डिमांड की क्योंकि उन्हें इसी चीज बहुत पसंद आई तब यहीं से तारिशी को अपने इस हुनर को बिजनेस में बदलने का खयाल आया क्योंकि बच्पन में वो भी ऐसे कड़ाई बुनाई की चीज़ें किया करते थी आज की जनेरेशन को इस कला का इतनी नौलिज नहीं है इसी सोच के साथ मैंने अपने साथ लेडी आर्टिसन को जोड़ना शुरू किया देश के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट से हमाई साथ लेडीज चुड़ी हुई हैं आज हमारे साथ धाई सो से जादा लेडीज डिकली जूड़ी हैं और हजारों लेडीज इंडिकली जूड़ी हुए हैं और हम अपने प्रोड़क्स को ऑनलाइन ले गए तो हो अविलेबल हैं अजूबा.न हमारी विपसाइट और ब्रैंड नेम हुनी के नाम से बाकी ऑनलाइन पूर्टल्स पर भी भारत के छे राजियों में उनका कलेक्शन सेंटर है तारिशी ने कुछ कुरियर कंपनियों से भी तारिशी ने अपने साथ साथ दूसरों के लिए भी रोजगार के दर्वाजे खोले हैं. पिछले साल उनका टर्नोवर दो करोड उपे से जादा रहा था लेकिन उनकी एजड़ने काफी चालेंजिंग रही थी. टेक्स्टाइल, कपडों और फैशन के फिल्ड में कोई एक् हमेशा कुछ नया ट्राइ करते रहना चाहिए. क्योंकि कभी छोटा सा आइडिया आपके लिए बड़ा बन जाए, कोई नहीं जानता. जब जो होना होता है, तब वो हो करके ही रहता है. इसलिए महनत करिए और कभी भी निराशमत होईए. तो आप भी तारिशी के इस कहानी से सीख लिजी और कुछ नया ट्राइ करने से बिल्कुल मत घबराइए. और ऐसी ही और भी स्टोरीज के लिए दैनिक भासकर से जुड़े रहे है.